जाय फांसी देने में दो सेकिंड नहीं लगाता ऐसो को तो बिना कारवाई की फांसी दे देने चाहिए ले तू दे ले जगमेंट तू पढ़ने फैसला तू पढ़ने फैसला तू अ एड़ोकेट यादफ ने जनाब एड़ोकेट मेश्रा ये सर अजिए धर्मेंद्र सेनी हाँ 12th B, मेरेट पॉब्लिक स्कूल हाँ अबे धर्म पैचारने नहीं किया? अबे शिवम, शर्मा अबे शर्मेत तू अबे कैसा है भाई इतने दिनों बाद याँ लास्ट बढ़े पे मिलेते हैं मेरे 12th के बाद पता है कहां गायाब होगे उसके बाद मेरे प्रांसर होगया था मिक्की याद है मेरी गल्प्रिंट वाइफ होगे ही तेरे भाई किया माजी, माजी देखिए सुनी, अब मेरी बाद से अब मेरी बाद से कोट ने बता कॉन मिलाज तेक 12th B वाला धरम दोस्ती अपनी जगा और नाय अपनी जगा आपके बेटे के कातल को फांसे जरूर होगी फांसी? पागल है क्या? आपके बेटा है याँ अब देखिए को ने आपके बाद से उगा मैं देखिए मैं देखिए हाँ जी, कोट की करवाई शुरू की जाए Your Honor दो अक्टूबर की सुदे घरमेंदक पैनी को एक सकेंड एक सकेंड तुझे किसने मुला बोलना था? Your Honor मैं तो जब मैं बोलूँगा तब बोलोगे जनाब मैं तो हाँ जी आदब जी शुरू करो Your Honor मेरे क्लाइंट में बेबुनियाद इंजाम लगाई जा रहा है वे दो अक्टूबर को परवीन का खत्र कैसे कर सकते हैं तबकि उस रात वो दिल्ली में खेही नहीं आई अप्टेक्ट में लोड ऑवरूल इसे बैक हाजी कहां थे आपके क्लाइंट दो अक्टूबर को मेरे क्लाइंट पंजीम गईते स्वामे चिंग में अन्जिगेट ससंग अटेंड करने वहीं भी वो एक लोज में रुखे पासवाले होटल से उन्होंने वाजी खाई और तीन तारीकों नोने पिच्चर देखे ज़्ज सहाब ये भरी अदालत में दृष्यक भी कहानी सुना रहा और आप कुछ नहीं कह रहे कहता हूं ओवरूल्ट इजिवेट जनाब ये रहे सारे समूत उनके दो तारीकों पंजीम में होने के ये ये रॉनर आप खुछ सोचिए कि एक बंदा अपने ही बेस्ट्रेंड का कतल कैसे कर सकता है वैलिट पॉइंट ये है वैलिट पॉइंट में बात है ये एक दोस्त इससे बड़ी बात नहीं हो सकती कोई हाँ मिश्रा जी आप शुरू करो सर इस फिल्मी कहानी को मैं दो सेकेंड में खतम कर देता हूं Your Honor मौकाई बारदात से हमें ये चापू और धर्मेंदर शानी का ये वालेट मिला इसी चापू से प्रवीन का कतल हुआ है और इस पे धर्मेंदर शानी के उगलियों के निशान भी है इससे साफ साबित होता है कि यादव जी ने गोट में जो कहानी सुनाई जो सबूत पेस्टी है बहुत सारा सर जूटे है इसलिए मैं पॉट से धर्पास करूंगा कि मिश्चर धर्मेंदर शानी इस्राजी हाँ मिश्राजी हाँ मिश्राजी लाओ वो fingerprint क्या दिखा रहे थे किसके fingerprint है ने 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 कुछ हाई नी जिना तुछ हाई नी ऐसा है अधालत का time खराब करनी की तो सोचना मत अब इस इस wallet के basis पे तो हम किसी को फांसी दे नी सकते कोई पुकता सबूत हो गवा हो तो पेश करो सर मैं आपकी इजाज़त से सैंडी सिंग को कटगरे में पेश करना चाहूंगा हां इजाज़त है सैंडी सिंग हाजिर हो थपड़ खीजूँगा तेरे पागल है तू और वें चौप क्या हाला है तो सेंडी भाई बताइए आदालत को दो अक्टुवर की सुभा आपने ऐसा क्या देखा दो अक्टुवर की सुभा रिष्मा अपने कपडे बहर भाण की घर मापी जा रही थिषायंच अबसर निए थाकटी में बालकुनी में चाह पी राता बहुंचो अबे तुम जाहिलो क्या भे कोट पे खड़ोंने की तमीजी मी आ गाली बखरों ना खड़ए ओ यह तो दिल्ली वालों का प्यार है वेंचो यह तो धाइसो साल के लिए अंडर करवा दूँगा तमीज में खड़ा हुजा काइदे में उतार यह टोपी ओपी अरे सर किलस के रहो वेंचो लो दादा जी नहीं पढ़ गाते वेंचो तो इस टेकर में टोफी फैली तो वह तो क्या परक बढ़ता है सुनो ऐसा ही के लिए रूठने मनाने के लिए नहीं बैठे हुए हम शांती से केस लड़ो अगर लड़ना है तो सुनो मिस्टर बिजिनसमैन सिरफ कतल से रिलेटेड क्या हुआ वो बताओ मैंने देखा कि ये आदम को बिल्डिंग के गेट के अंदर गुसा वह एंचो फिर उसके थोड़ी दिर बार फंस ब्लों से चीक ने चिलाने क्या हुआ जाए फिर उसके बाद ये अदमी इस बिल्डिंग के गेट से निकलके एक जम भागा वह एंचो इसना प्रेमिलोड सारा केस बिल्कुल साफ है कि दो अक्टूबर की सुवे धर्मेंदर सानी को पता लगा उनकी गल्फरेंड अकांचा उन्हीं के बेस्ट्रेंड प्रवीन के साथ उनका चीट कर रही है और इसे में उन्होंने अपना आपाख होया और प्रवीन का कतल कर द यह कहान इसने खुद बनाई है खुड़ो तो वे देखा इसने नहीं कुछ ठोस सबूत हो तो ठोस सबूत कोई गवा ठोस हो तो वो ले क्या हो यार ठीक है आपकी इजाज़त है मैं मिस अकांचा सिंग को कटगरे में बुलाना चाहूंग इजाज़त है अकांचा सिंग को को सचाई नगाई है मैं और धरम पिछले चार साल से रिलेशन्शिप में है पर धरम के इंपोर्ट एक्सपोर्ट बिसनेस होने की कारण वह अक्सर बाहार रहते थे उसी दौरान मेरी मुलाकात उनके बेस्ट्रें प्रवीन से हुई ताइम के साथ हम दोना का बॉन्ड अगे बताईए आगे बताईए आगे बताईए इसकिप करिए इस पार्ट को आगे बताईए फिर क्या हुआ मुझे बहुत गिल्टी फील वह मैं तरह पुछ बताना चाहती थी पर मेरे बताने से पहले ही 2 ऑक्तूबर की सुबर है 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 अकांचा थारा में वाश्रूम पे हूँ नाश्ता किचिन पे रखा है वहाँ से ले लो ताले प्रभीन अराम खोर तु मेरे पीछे से मेरी गर्फरेंड के साथ हाई मेरे बाता हूं तुझे आके और फिर दो अक्टूबर की सुभा रवीन की लाश उसी के घर से मिली तो देख आपने मिल और सारा जो केस है वह हमारी आंखों के सामने है नया जो बंदी अपने बंदे की सगीनी हुए उसको क्रेडबल विटनेस नि मान सकते यार इनकी गवाई खारिच करने पड़ेगे यार यह प्रेडबल विटनेस निया शॉरी कुछ थोस्श्बूत चाहिए कुछ थोस्श्बूत मिशराजी थोस्ट फुक्ता सबूत फुक्ता सबूत चाहिए आपको अब मैं कोर्ट में ऐसा सबूत पेश करने जा रहा हूँ जिससे केस बिलकुल साफ हो जाएगा दूत का दूर और पानी का पानी हो जाएगा क्या क्या चीज़ मैं अलग से दिखाओ मुझे नई नई न अगर टीवी खराब ना होता तो आज ही फैसला हो जाता कोई नहीं मैं दो चार दिन की बाद की डेट देता हूँ टीवी रिपैर हो जाएगा तब तक नहीं सर्, सुवा रिपैर करवा दिया था मैंने तो मर जाएगा मेरे हाथ से फॉल तूब दोगो मिश्रा जी एश जाएगो सुव़े हैまだ बीएश्याईब तूब जद्याँ कि शुनॉच से निए... तुरों नहें? नहें एक अपारी नहें? नहें नहेंथ क्यों से नाष्ण जरते। आए मिट्वट के गरी माना रखें कानून को हाथ मेनि ले सकते हमागा जी मुझे लगता नहीं कि अब और कैसे सबूत की जरूरत है देखो यार मिश्रा जी शुबूत तो तुमारा था मतलब अच्छा था पर देखो खून तो इसमें भी मतलब होते हुए नहीं दिखा अभी तुम एक जज किसने मनाया यार शाले जज से बत्तमीजी कर रहे है साई के बत्तमीजी सारे सबूत सारे गवाद चिला चिला के कह रहे है कि कौन जर्मने कानी ने किया और तुम अपनी दुन में लगे है तून नीचे कलो लाइसेंस कैंसल कर देंगा तुम्हारा तॉन की ऐसी कि तैसी मिश्रा बेटा गया तीन महीने के लिए तुम्हारा लाइसेंस घर बैठो अपने कि अधर बैठा बेठा बेठा चुप हो जाओ बता है तो महारा तुम्हारी बीवी का तलास वा महीना मिश्रा बेठा एक शमद वार बोले हमाई हमाई बीवी के बारे में तो काला कोट सिर्फ शादी भी आमें पहनते लिखाए दोगे कसम बता रहे करिया खतम कर देंगे त कर लिखा Johann horrible लुछ बारे बाताँ के दो मिलिर्सेंस गारे दोगे चुप पूझा दोगे चुप जो कि देखो मिश्टरा कुछ भी गरो बीवी से मजात नहीं बीवी को बीच में मत लेके आना कभी दुभारा तो तमाम सबूत और गवाओं को मद्दे नजर रखते वे ये अदालत इस नतीजे पर पहुंची है कि ऐसे नकली गवाओं और इस एक वॉलेट को सबूत मानके धर्मेंद्र सैनी को फांसी देना बहुत ही अन्याय होगा लिहाजा ये अदालत इसमें सब कुछ छोड़ के जाने से क्या होगा देख मैं क्या कह रही हूँ उसको न अस तब कुछ सब सब बता देते हैं I'm sure he will understand कौन क्या understand कर रहा है अचा चल्ड मैंना तरचे बाद में कॉल करते हैं Bye किसका कॉल था? वो ना मेरी फ्रेंड का कॉल था उसकी ना एक situation है क्या situation? वो ना अपने ही boyfriend के best friend के साथ उस पे चीट कर रही है तो मैंने उसे बोला किनो उसको सब कुछ सत-सत पदा दे I'm sure he will understand गंटा understand दोनों को जिन्दा कार देगा कैसे लोग है यार इस दुनिया मतला अपने यी बंदे के best friend के साथ चीट कर रही है तु क्यों hyper हो रहा है उनकी situation है बोस्ट अम्हाले एंगरम के birthday party पे आयन प्रविल had a moment निक्की भाई निक्की को देखाएगा एक आम बचाए क्या अरे बढ़े के दिन तो इज्जत कर लो यार निक्की वाई फोगी तेरे भाई किया वीडियो काल पर बात कर आता हूँ है वोट में पता कॉन मिलाज तेक वाला धरम इस्हेर्जिड के रया कि अरुने अरुने के यिक्की ऋफ्रुकिंद निक्की को देखा है गीए काहि मिले टॉब वोलुयों मैं ढुण रहा था अरु बिक्की कै misery क्यों stamp कि appro कि रुसर हो पहो लिहाजा ये अदालत धर्मेंद्र सेनी को प्रवीन रंजन के कतल के जुर्म में दोशी मानते हुए दफा 320 के तहट फासी की सजा सुनाती है टू भी हैंक तिल डेट अज़न